प्रिय विद्यार्थियों, नमो नमः। मैं रश्मि अग्निहोत्री shipra vidyalaya से संस्कृत की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। हम नवमः पाठ अर्थात पाठ नौ, षड ऋतु वर्णनम, छह ऋतुओं का वर्णन पर पढ़ रहे थे, जिसका यह भाग दो है। हम आगे, उससे आगे पढ़ेंगे कि किस तरह से और ऋतुओं का आगमन जो है वो होता है और वह ऋतुएँ कौन कौन सी है। चलिए आगे देखते हैं कि जो हरित वर्णाम्रफलम पक्वा पीतायते, हरे रंग का जो के जो फल होते हैं वो पककर पीले हो जाते हैं। कौन से मौसम में? यहाँ पर देखेंगे ग्रीष्म में, है ना। ग्रीष्म ऋतु का हम वर्णन पढ़ रहे हैं कि जो हरित वर्ण वर्ण अर्थात रंग, यहाँ पर जैसे आम आम है, ग्रीष्म ऋतु का फल जो होता है वो मुख्य फल आम होता है। हरे रंग का जो फल होता है आम आदि, वह पककर पीतायते, पीले पीले रंग का हो जाता है, पक्के होते हैं और बहुत ही तानी पक्वानी आम्र फलानी अतीव मधुराणी भवंती, और यह पके हुए आम के फल बहुत ही मधुर होते हैं। ग्रीष्म ऋतु अतीव सती प्रचंड समीरः प्रवहन्ति। ग्रीष्म ऋतु में के समाप्त होने पर भयंकर हवा, है ना, अतीव प्रचंड अर्थात बहुत भयंकर हवा, समीरह हवा प्रवहती चलती है, हवा बहती है। वहीं स एव वर्षा ऋतु आगमनम सूचयन्ति, और यह वर्षा ऋतु के आगमन की सूचना है। वर्षा ऋतु जलदः स्वजल धाराभिः पृथ्वी पूरयति। वर्षा ऋतु में जो बादल है अपने जल की धारा से, है ना, स्व जलद, जलद अर्थात बादल, वर्षा ऋतु में बादल स्वजल अपने जल की धारा से पृथ्वी को भर देते हैं, है ना, पूर्यति भर देते हैं, पृथ्वी को अपने जल की धारा से बादल भर देते हैं। कृषकः कृषि भूमि हलेन कर्षन्ति बीजं वपन्ति च, और जो कृषक हैं, किसान हैं, वह खेती को हल से, अपने खेतों को, कृषि भूमि, कृषि योग्य भूमि को हल से करसंती अर्थात जोतते हैं, खेतों की जुताई करते हैं, बीज वपंती और बीजारोपण करते हैं, बीज रोपित करते हैं, खेतों में बीज बोने का कार्य करते हैं। अतिवृष्टिः नदः जलेन परिपूर्ण भवन्ति। और अधिक वृष्टि से जो नदी है वो जल से परिपूर्ण हो जाती है, अर्थात अधिक बरसात से नदी जल से भर जाती है। तो यहाँ तक हम पढ़े। अब आगे अगली ऋतु कौन सी है चलिए देखते हैं। फिर है अगली ऋतु के बारे में बताया गया है कि ततः शरद ऋतु आयाति, उसके बाद शरद ऋतु का आगमन होता है। चंद्रस्य धवल ज्योत्सनाया संपूर्ण धरा जलमीव आभाति, है ना। जो जब शरद ऋतु का आगमन होता है तो क्या होता है, चंद्रमा की धवल जो स्वच्छ है ना चांदनी, ज्योत्सना अर्थात चांदनी, चंद्रमा के प्रकाश को चांदनी कहते हैं। जो चंद्रमा की स्वच्छ चांदनी होती है वह उससे संपूर्ण धरती है ना, संपूर्ण धरती जल की तरह दिखाई देती है। जलम्यु जल की तरह आभाती आभासित होती है, दिखाई देती है। संपूर्ण धरा, समस्त धरती जल की तरह दिखाई देती है। चांदनी जो है वो संपूर्ण धरा में स्वच्छ जल की भांति बिखरी होती है। शारदे संपूर्ण भारतीय उत्सवेषु निमग्नः प्रतीयन्ते, शारदन्ते हेमन्तः आगच्छन्ति, है ना। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो शरद ऋतु में है ना, शरद ऋतु में जो संपूर्ण भारतवासी हैं उत्सव में निमग्न अर्थात डूबे रहते हैं, डूबे हुए से प्रतीत होते हैं, उत्सव में मग्न होते हैं। और शरद ऋतु के अंत में हेमंत ऋतु आती है। हेमंत आगच्छति अर्थात हेमंत ऋतु आती है। शरद ऋतु के अंत में हेमंत ऋतु का आगमन होता है। हेमंत वयम महत शीता मनुभव अर्थात शीत का अनुभव, ठंड का अनुभव। हेमंत ऋतु में हम बहुत ही ठंड का अनुभव करते हैं। जनः उष्ण वस्त्राणि धारयन्ति धारयन्ति जन अर्थात लोग उष्ण वस्त्राणि गर्म कपड़े पहनते हैं, स्वेटर आदि गर्म कपड़े पहनते हैं, है ना। तो बच्चों हेमंत ऋतु जो है वो ठंड का मौसम है। फिर दिवसः लघु निशा च दीर्घा भवति। ठंड में हेमंत ऋतु में दिन छोटा और निशा अर्थात रात दीर्घा अर्थात लंबी होती है, रातें बड़ी होती है और दिन छोटे हो जाते हैं। अस्मिन् काले तांदुल युक्तः शालयः कनक प्रभा इव दृश्यन्ते। अस्मिन् काले अर्थात इस समय में, है ना, चावलों से शुष्क धान, जो चावल से शुष्क धान होते हैं, ठीक है, तो वो धान सोने की तरह, कनक अर्थात कनक प्रभा अर्थात सोने की चमक, है ना, कनक सोने सोने को कहते हैं। कनक के तीन अर्थ होते हैं, कनक का अर्थ है गेहूँ, धतुरा और सोना। यहाँ पर कनक प्रभा अर्थात सोने की चमक, ईव दृश्यन्ते, सोने की तरह चमकते हैं। क्या? तांदुल युक्त शाल्य, जो खेतों में धान की बालियाँ होती है, चावलों से शुष्क जो होते हैं, सूखे होते हैं धान, वह कनक की तरह दिखाई देते हैं। ततः शिशिरः आयंती, और उसके बाद शिशिर ऋतु आती है, शिशिर ऋतु का आगमन होता है है ना। फिर है शिशिरे शीतः पवनः वहन्ति, वृक्षाणां पत्राणि जीर्णानि भूत्वा पृथिव्यां पतन्ति। शिशिर समापन अवसरे जनः वसन्तागमनस्य प्रफुल् प्रफुल्लतायां पीतवस्त्राणि पीतवस्त्राणि हर्षमनुभवन्ति, है ना, धारित्वा हर्ष अनुभवन्ति, अर्थात शिशिर ऋतु के समापन में, शिशिर ऋतु के समाप्त होने पर लोग वसंत ऋतु का, लोग बसंत ऋतु के आगमन की प्रसन्नता में पीले वस्त्र पहनकर, है ना, पीत वस्त्र धारयति, धारित्वा पीले वस्त्रों को धारण करके हर्ष का अनुभव करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये आपका हो गया छह ऋतुओं का वर्णन। धन्यवाद।